नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav की तबीयत इन दिनों काफी ज्यादा खराब चल रही है। आपको बता दें कि बीते दिनों पहले बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास यानी कि 10 सर्कुलर रोड पर जब lalu prasad yadav सीढ़ी से उतर रहे थे तो उन, उस वक्त उनका जो संतुलन था वो बिगड़ गया था, जिसके बाद उनके दाहिने हाथ की हड्डी जो थी वो टूट गई, जिसके बाद उन्हें पटना के पारस अस्पताल में एडमिट कराया गया था, जहां पर उनका इलाज चल रहा था। बीते तीन दिनों से lalu prasad yadav पटना के पारस अस्पताल में भर्ती हैं, आईसीयू में भर्ती हैं। ऐसे में पारस अस्पताल में लगातार राजद के समर्थक कार्यकर्ता lalu prasad yadav से मिलने पहुंच रहे हैं और आज भी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी पटना के पारस अस्पताल पहुंचे थे और उन्होंने राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav से मुलाकात की थी, उनका हालचाल जाना था। ऐसे में इस वक्त की बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, आप एक्सक्लूसिव वीडियो में देख सकते हैं कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi yadav के साथ साथ उनकी पत्नी राजश्री यादव और बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी पटना से दिल्ली के लिए रवाना हो चुकी हैं और आज ही शाम 6 बजे lalu prasad yadav एयर एम्बुलेंस के माध्यम से दिल्ली के लिए रवाना होंगे। उनके साथ उनके बड़े बेटे और राजद के विधायक Tej Pratap Yadav के साथ साथ lalu prasad yadav की बड़ी बेटी मीसा भारती भी एयर एम्बुलेंस से दिल्ली जाएंगी। तो ऐसे में इस वक्त की बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi yadav के साथ साथ उनकी पत्नी राजश्री यादव और राबड़ी देवी पटना से दिल्ली के लिए रवाना हो चुकी हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि पटना एयरपोर्ट पर जब Tejashwi yadav, Rajshree यादव और राबड़ी देवी पहुंची और उनसे मीडिया कर्मियों ने कई सवाल भी किए, पर किन्हीं भी सवालों का उन लोगों ने जवाब नहीं दिया है। तो ऐसे में इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि आज शाम छह बजे lalu prasad yadav एयर एम्बुलेंस से दिल्ली के लिए रवाना होंगे और वहां पर उनका इलाज जो है वो दिल्ली के एम्स में होगा। आपको बता दें कि lalu prasad yadav पहले से भी काफ़ी ज़्यादा बीमार चल रहे थे। इसी बीच जब वो सीढ़ी पर से गिर गए, उनके दाहिने हाथ की जो हड्डी है वो टूट गई, जिसके बाद पटना के पारस अस्पताल में उन्हें एडमिट कराया गया और उनके कमर में भी गंभीर चोट आई थी, जिसके बाद सभी लोग यह कामना कर रहे हैं कि lalu prasad yadav जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएं। आपको बता दें कि आज ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ बिहार कैबिनेट के तमाम मंत्री भी आज लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए पारस अस्पताल पहुंचे थे और ये खबरें निकल कर आई थी कि आज ही लालू प्रसाद यादव भी एयर एम्बुलेंस से दिल्ली जा सकते हैं। ऐसे में इस वक्त की बड़ी खबर आपको हमने बताई है। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।